आज मैं आपके साथ तीन तरीके की हेल्दी, टेस्टी और बहुत Easy fruit salad की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि मिनटों में बनके रेडी हो जाता है। आप चाहे तो इसको व्रत में भी खा सकते हैं या फिर बिना व्रत के खा सकते हैं। तीन तरीके में हम बनाएंगे, एक तो क्रीम के साथ बनाएंगे, दूसरा वाला हम बिना क्रीम के बनाएंगे, फिर भी बहुत ज़्यादा क्रीमी रहेगा, और तीसरा वाला जो है बहुत ज़्यादा चटपटा और टेस्टी रहेगा। Hi everyone, cook with Apu में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो को पूरा देखें, अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दें, साथ में ऑल ऑप्शन पर भी क्लिक कर दे ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले कुछ फ्रूट्स ले लेंगे, अच्छे से धो के साफ़ कर लेंगे, इसके बाद काट के रख लेंगे। यहाँ पर आप कोई भी फ्रूट्स ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है और जो भी आपको इजीली मिल जाए। सारे फ्रूट्स को काट के आप फ्रिज में रख सकते हैं, जब भी आपको बनाना है तभी सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे तो बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाता है। बस काटने का जो टाइम होता है उतना ही लगता है इसमें। अगर आप इसमें एप्पल डाल रहे हैं तो एप्पल को काट के रखते हैं तो काला पड़ जाता है, इसलिए आप उसको लास्ट में डालें जब आपको सर्व करना है, या फिर आप उसको काट के एक चम्मच नींबू का रस डाल दें एक कप पानी में और उसमें धो के रख लीजिए तो काला नहीं पड़ेगा। सारे फ्रूट्स को काट के साइड में रखेंगे। इसके बाद एक बोल ले लेंगे, इसमें डालेंगे आधा कप व्हिपिंग क्रीम जो कि मेल्ट हो चुका है और अच्छे से ठंडा है। ठंडा नहीं होगा तो इसको हम जब व्हिप करेंगे तो वो अच्छे से व्हिप नहीं हो पाएगा। यहाँ पर मैंने व्हिपिंग क्रीम लिया है, आप चाहे तो हेवी क्रीम ले सकते हैं या फिर अमूल का क्रीम ले सकते हैं। इस तरीके की पैकेट आती है व्हिपिंग क्रीम, जो कि एक किलो का पैकेट होता है और किसी भी केक सजाने वाली सामान जिस दुकान में मिलता है वहाँ पर आपको ईजिली मिल जाएगा। अगर ये ना मिले आप चाहे तो यहाँ पर अमूल का जो कुकिंग क्रीम आता है ये इजीली मिल जाता है, इसे भी ले सकते हैं। क्रीम को व्हिप करने के लिए इस तरीके की जो इलेक्ट्रिक बीटर होता है वो ले सकते हैं, या फिर व्हिस्कर जो होता है घर पर अंडे को बीट करते हैं हम, वो भी ले सकते हैं। इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। और अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, अगर आप व्हिप नहीं करना चाहते हैं तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा व्हिप करेंगे तो थोड़ा सा लाइट बन जाता है क्रीम, थोड़ा ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है। अब हम इसमें दो बड़ी चम्मच कंडेंस मिल्क डाल देंगे। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। व्हिपिंग क्रीम में मीठा होता है इसलिए मैंने थोड़ा सा डाला है। अगर आपके क्रीम में मीठा नहीं है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप अमूल का क्रीम ले रहे हैं तो उसमें बिल्कुल भी मीठा नहीं होता है, तो उसमें थोड़ा ज़्यादा डालना है, लेकिन यहाँ पर नहीं डालना है। कंडेंस मिल्क आप व्हिप करने के बाद डालें और मिला लें। अगर यहाँ पर डालना है तो आप उसमें पाउडर चीनी डालें तो वो ज़्यादा अच्छे से व्हिप हो जाता है, क्योंकि वो लो फैट क्रीम होता है। अगर आप अमूल का जो क्रीम है उसे बिना व्हिप करे यूज़ करना चाहते हैं तो उसमें थोड़ा सा वनीला फ्लेवर की जो आइसक्रीम होती है वो मिला लें तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हमें क्रीम को बहुत ज़्यादा व्हिप नहीं करना है, बस हल्का सा व्हिप करेंगे ताकि ये थोड़ा सा लाइट हो जाए। इससे इसका लुक चेंज हो जाता है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम इसको साइड में रखेंगे और एक बोल ले लेंगे और इसमें डालेंगे बहुत सारा फ्रूट। सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो छोटे साइज़ के बनाना।
इसको काट के इस तरह से डाल देंगे। जितना बड़ा या फिर छोटा पीस आपको चाहिए उस हिसाब से आप डाल सकते हैं काट के। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा कप काला अंगूर, साथ में डाल देंगे आधा कप ग्रीन अंगूर। अगर आपको काट के नहीं डालना है तो आप साबुत भी डाल सकते हैं। साथ में डाल देंगे एक कप पका हुआ पपीता। अगर आपको पपीता का टेस्ट पसंद नहीं है तो ना डालें, लेकिन पपीता बहुत हेल्दी होता है, हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। अगर आप ये डालेंगे तो बहुत अच्छा है। इसके साथ डाल देंगे एक कप यहाँ पर मैंगो। मैंगो मैंने यहाँ पर थोड़ा कम पका हुआ लिया है, जो कि थोड़ा सा खट्टा मीठा टेस्ट देगा। अगर आप चाहें तो अच्छे से पका हुआ मीठा आम ले सकते हैं यहाँ पर। अब हम इसमें एक एप्पल को इस तरह से काट के डालेंगे। यहाँ पर मैंने छिलके के साथ डाला है, आप चाहे तो छिलका उतार के डाल सकते हैं। साथ में आधा कप डाल देंगे कीवी, जो कि मुझे मिल गया है तो मैंने डाल दिया है। आपको अगर मिले तो आप ले लीजिए, नहीं तो जो भी फ्रूट्स आपको इजीली मिल जाए आप वो ले सकते हैं। साथ में आधा कप डाल देंगे अनारदाना, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। अब हम सारे फ्रूट्स को हल्के हाथों से अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये मैश ना हो जाए। इसके बाद हम इसका तीन हिस्सा कर लेंगे। एक हिस्सा डालेंगे क्रीम में जो हमने व्हिप करके रखा था और अच्छे से हल्के हाथों से मिला लेंगे। इसके बाद आप चाहे तो इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दे, ठंडा होने के बाद सर्व करें, या फिर फ्रूट्स को पहले से रख दे, ठंडा हो जाए इसके बाद मिला के सर्व करें। इस तरह से आप इसको बना सकते हैं बहुत ईजीली। देखिए कितना टेस्टी यम्मी हमारा क्रीमी फ्रूट सलाद रेडी हो गया है, जो कि हमें शादियों में मिलता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम दूसरे तरीके से बनाएंगे फ्रूट सलाद, जो कि हम इसमें क्रीम यूज़ नहीं करेंगे, फिर भी बहुत ज़्यादा क्रीमी लगेगा आपको। यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा कप दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए और गाढ़ा होना चाहिए। अगर पतला दही है तो छलनी में थोड़ी देर के लिए छोड़ दे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। इसके बाद यूज़ करें। इसके बाद हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे ताकि ये थोड़ा सा क्रीमी बन जाए। इसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे। अच्छे से फेंटने के बाद हम इसमें दो चुटकी नमक डाल देंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप यहाँ पर काला नमक भी डाल सकते हैं या फिर सेंधा नमक डाल सकते हैं अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं। इसके साथ डाल देंगे दो छोटी चम्मच हनी। अगर आप इसको थोड़ा सा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो हनी डाल के इस तरह से इसको बना सकते हैं, नहीं तो आप इसमें कंडेंस मिल्क डाल सकते हैं या फिर आप इसमें पाउडर चीनी भी डाल सकते हैं। अगर आप यहाँ पर चीनी या फिर कंडेंस मिल्क नहीं डाल के शहद डालेंगे तो ये ज़्यादा हेल्दी हो जाता है और लो कैलोरी होता है। अगर आप डाइट पर हैं तो आप इसको ले सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद इसमें फ्रूट्स डालेंगे। तीन हिस्सों में हमने एक हिस्सा डाल दिया था पहले वाले जो फ्रूट सलाद में, अब दूसरा हिस्सा हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा सामान नहीं डाला जाता है। आप चाहे तो इसमें चाट मसाला वगैरह डाल के इसको खा सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है, लेकिन इस तरह से भी बहुत ज़्यादा हेल्दी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और इसमें बहुत ज़्यादा सामान भी हमें चाहिए नहीं होता है। अब हमारा दूसरा वाला क्रीमी फ्रूट सलाद रेडी हो चुका है। इसमें हमने क्रीम का यूज़ नहीं किया है, फिर भी बहुत ज़्यादा क्रीमी लगता है ये।
लास्ट में जो बचा हुआ फ्रूट्स है इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच पाउडर चीनी। साबुत चीनी ना डालें, साबुत चीनी डालेंगे तो मिलाते हुए फ्रूट्स थोड़ा सा मैश हो जाता है, पाउडर चीनी डालेंगे तो अच्छे से आसानी से मिल जाएगा। इसके बाद इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच नींबू का रस, जो कि फ्रूट्स का मीठा टेस्ट है उसे थोड़ा सा बैलेंस करेगा। साथ में डाल देंगे वन फोर टी स्पून भुना जीरा पाउडर, साथ में डाल देंगे वन फोर टी स्पून चाट मसाला, जो कि इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ा देता है। अब हम इसमें वन फोर टी स्पून डालेंगे काला नमक। नमक थोड़ा कम डालें क्योंकि चाट मसाला में भी नमक होता है। अगर आप व्रत में बना रहे हैं तो सेंधा नमक डाल सकते हैं। इसमें जो भी चीज़ें आप व्रत में नहीं खाते हैं वो ना डालें, जो खाते हैं वो डाल दें। और साथ में डाल देंगे दो तीन यहाँ पर पुदीना का पत्ता इस तरह से हाथों से तोड़ के। अगर पुदीना का फ्लेवर आपको पसंद नहीं है तो ना डालें। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद आप इसको सर्व कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर सर्व नहीं करना है, बाद में करना है, तो ये जो मसाले नमक वगैरह यहाँ पर ना डालें, क्योंकि नमक डाल देंगे तो इसमें से पानी छूटेगा और ये बहुत ज़्यादा गीला गीला हो जाएगा, जो कि खाने में और देखने में भी अच्छा नहीं लगता है। इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, किसी व्रत में बना के खाएं या फिर ऐसे ही खाएं। जैसे कि आजकल रमादान चल रहा है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें, आपका बहुत ज़्यादा टाइम बचेगा और बहुत ज़्यादा Healthy भी है। आज की रेसिपी आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। अगर अच्छा लगे तो एक लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ, तब तक खुश रहिए, Healthy रहिए और सेफ रहिए। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो स्क्रीन पे आपको तीन वीडियो के लिंक दिख रहे होंगे, उनमें से कोई भी वीडियो ज़रूर चेक करें, आपको बहुत पसंद आएगा।